तो हम तेरी जिले में लगतार चाकूबाजी, हत्या और चोरी की घटना हो रही है जिससे शहर में दहशत का महौल है वहीं एक बार फिर एक व्यक्ति की हत्या कर दी गई है, मृतक वनवे भाग का कर्मचारी बताय जा रहा है जनकारी के मुताबिक बठेना वाड निवासी भरत सिनहा अपने घर के पास टहल रहा था तभी आरोपी चेतन यादो किसी के साथ गाली को लोज कर रहा था जिसे मृतक भरत सिनहा ने मना किया और इसी बात से नराज होकर आरोपी ने मोटर साइकल के चाबी को अपने मुठी में फसा कर भरत के सीने पेवार कर दिया जिससे युवक वहीं पर घायल होकर गिर गया घायल हालत में ही युवक को मसीही अस्पताल लाया गया जहां डॉक्टर ने जाच के बाद युवक को मृत घोशित कर दिया वहीं वारदात को अंजाम देने वाले आरोपी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है बठेना पारा धमतरी के प्रार्थी मनुखनला ने वर्पतर के द्वारा एक फायर दर्ज कराए गया है कि इसी के मौले के रहने वाले भरत लाल सिन्हा को आरोपी चेतन यारव के द्वारा उसके सीने में मुक्के से किसी नुखिली चीज से वार करके उसकी हत्या कर दिया है प्रार्थी की रिपोर्ट पर धारा 131 BNS के तरह अपराद पंजीबत कर विवेशना में लिया गया है आरोपी को गिर्पतार कर लिया गया है आरोपी ने पुस्ताश में स्विकार किया है कि उसके द्वारा चाबी से मृतक के सीने में वार किया था आरोपी को गिर्पतार कर मानने नियाले पेश किया है